बिहार के Kishanganj जिला स्थित कोचाधामन प्रखंड के रुइया गांव की रहने वाली दो बहनें मन्नत और रहमत बचपन से चल और बोल नहीं सकती। उनके पिता मोहम्मद जहीर ने बताया कि गर्भावस्था में उनकी पत्नी को जरूरी इलाज और दवाइयां न मिलने के कारण दोनों बच्चियां शारीरिक और मानसिक दिव्यांगता का शिकार हो गईं। उनके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो शहर के अस्पतालों में बच्चियों का इलाज कराएं। रुइया में करीब दो दर्जन बच्चे किसी न किसी दिव्यांगता के शिकार हैं। गांव के लोग लंबे समय से एपीएचसी यानी अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की मांग कर रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि उनके गांव में छोटी मोटी बीमारी के इलाज के लिए भी 10 से 12 किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। गांव में न एपीएचसी है और न एचएससी, जिसके कारण गर्भवती महिला व नवजात बच्चों को सामान्य इलाज नहीं मिल पाता है।
ये लोग सर, ये बड़ी बच्ची का मेरा छः साल उम्र हो गया है, अभी तक वो बैठ नहीं पाती है।
अच्छा।
और ये दूसरा बच्ची मेरा तीन साल की है, ये भी नहीं बैठ पाती ना खड़ी हो पाती है, चल फिर नहीं सकती, बिस्तर में पड़े पड़े पेशाब पखाना कर देती है, खिलाना पिलाना पड़ता है अपने हाथ से।
अच्छा, तो डॉक्टर को दिखाया था कभी आपने?
जी, डॉक्टर को दिखाया कि डॉक्टर को दिखाएंगे सर, हमारा इतना आमदनी नहीं कि हम डॉक्टर को दिखा करके बड़ा इलाज कर सके कहीं।
हम्म, आसपास कुछ है नहीं?
जी, आसपास में हमारा हॉस्पिटल कम से कम पंद्रह किलोमीटर दूर के बाद ही है। अगर हम पंद्रह किलोमीटर दूर चल के चल चल के जाते हैं तो हमारा एक दिहाड़ी भी रहती है, कम से कम तीन सौ रुपये का कमाने वाला अगर हम दिन भर दवाई के पीछे लगे रहेंगे तो बाल बच्चों को क्या खिलाएंगे।
तो इनका जन्म कहाँ, घर पे हुआ था, गांव में हुआ था?
नहीं सर, हॉस्पिटल में हुआ था।
कहाँ, Kishanganj?
जी, Kishanganj सदर हॉस्पिटल में।
अच्छा, तो वहाँ उस टाइम तक तो सब ठीक था, मतलब डॉक्टर ने कुछ बताया नहीं?
नहीं सर, तब से ही है।
अच्छा, तो डॉक्टर ने कुछ बताया कि क्यों हुआ है, क्या वजह है, क्या कारण है इसका?
तो कहता कि वह इसका विकास नहीं हो पाया है।
अच्छा।
प्रेगनेंसी के समय इसको पूरा डोज नहीं मिल पाया है, टीका वगैरह जो भी लगता है वो सब नहीं मिल पाया है।
अच्छा, आपकी पत्नी, हाँ, पत्नी जब प्रेग्नेंट थी तब इलाज नहीं हो पाया सही से।
सही टाइम पे। जी।
अच्छा, तो डॉक्टर ने बताया था ये?
जी, डॉक्टर ने बताया है।
अच्छा, तो क्या क्या मांग करेंगे, क्या कहेंगे?
मांग ये करेंगे सर कि हमको हर टाइम से टाइम हमको टीका गोली वगैरह सब मिलना चाहिए हमारे पास में, कि हमको दूर ना जाना पड़े।
हम्म।
बस हमारा सबका इलाज होना चाहिए। हमको आसपास में हम हॉस्पिटल चाहिए कि खाली टाइम जा कर के हम सुई दवा कर सकें बाल बच्चों के लिए।
पाँच वर्षीय अयान बोल नहीं सकता। रीढ़ की हड्डी में दिक्कत के कारण उसे चलने में भी तकलीफ होती है। अयान की नानी कौसरी बेगम ने बताया कि बचपन में उसका टीकाकरण नहीं हो सका। जब वो छोटा था तब घर वाले समझ नहीं पाए। धीरे धीरे अयान चलने लगा तो पता चला कि वो बोल नहीं सकता और उसे चलने में भी थोड़ी तकलीफ है।
नाती।
अयान कब से आपके पास रहता है?
हैं?
तुम्हार घरत हाता कब से रखछे?
जब से जन्म।
जब से इसका जन्म हुआ ये मेरे पास है।
ते कि बचपन से ऐसा कब पता चली ऐसा छे?
क्या ये बचपन से ही ऐसा था? हाँ। आपको कब पता चला कि अयान बोल नहीं सकता? जब ये बड़ा हुआ, चलने लगा तब। अम्मी, पापा, नाना, नानी ये कुछ भी नहीं बोलता था।
माँ बाप कुछ नहीं नाना नानी कुछ नहीं बोलो।
इसे किसी डॉक्टर को दिखाई थी? नहीं, इसको कहीं नहीं दिखाए।
नहीं करी इलाज।
सब कहते थे कि ये बड़ा होगा तो बोलेगा, लेकिन ये अभी भी बोल नहीं सकता है।
नहीं नहीं कुछ नहीं। सबको बोले धीरे धीरे ई जावे बोलबे बड़ो होबे तो बोलबे बड़ो होबे तो ई बेराबे ये मन करे अभी छी अभी नहीं कुछ करे।
तो कभी कोई आंगनबाड़ी वाला आशा
कभी आंगनबाड़ी या आशा को दिखाई थी? वहाँ बोली कि डॉक्टर को दिखाना होगा, लेकिन आसपास तो कोई डॉक्टर भी नहीं है।
वहाँ का है कि डॉक्टर को देखवा है। हम नहीं गए कोई नहीं लगे
आसपास कोई डॉक्टर नहीं
बच्चे के जन्म के बाद जो टीका लगता है वो इसे दिया गया था?
कोई डॉक्टर
फिर बाकी
नहीं, बचपन में इसको कोई इंजेक्शन नहीं लगा।
नहीं नहीं नहीं।
अयान की तरह बारह वर्षीय अरमान भी बोल नहीं सकता। पिछले महीने अरमान के पिता उसे दिल्ली ले गए थे, जहां डॉक्टरों ने बताया कि बचपन में आवश्यक टीका नहीं लगने के कारण अयान का मानसिक और मौखिक विकास ठीक से नहीं हो सका है।
आए हो तो कुछ ना कुछ हम इसका देखते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं। तो इसका ज़ुबान को थोड़ा जीभ को काटा गया, उसके बाद जब उसको फिर वो टीका भी लगवाया था।
अच्छा, कब लेके गए थे?
सही।
कितना टाइम हो गया?
अभी एक महीना हुआ है।
अच्छा, अभी हाँ।
हाँ, ये एक महीना वहाँ से हो कर के आए हैं, तो बच्चा को इलाज करके लाए। आप देखो आगे ऊपर वाले को मंजूर।
बच्चे क्या उम्र बच्चे की?
बच्चे की बारह साल उम्र है।
अच्छा, तो मतलब बचपन में कभी कोई टीका नहीं लगाया इसको?
जी नहीं, बचपन में कोई टीका ही नहीं दिया।
अच्छा, तो आसपास कुछ ये आंगनबाड़ी के कुछ नहीं है?
है भी, कोई ध्यान नहीं देता है।
अच्छा,
यहाँ कोई इसके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, ध्यान नहीं देता है, सिर्फ सरकार का पैसा खाता है, ध्यान नहीं देता है।
हाँ। अच्छा, बच्चे का जन्म कहाँ हुआ था? गांव में हुआ था?
जी, वो हॉस्पिटल में हुआ था।
Kishanganj में?
जी।
अच्छा,
तो ये मतलब वहाँ जो डॉक्टरों से आपने चेकअप करवाया, डॉक्टर ने बताया कि बच्चा ऐसा क्यों हुआ था?
नहीं, कुछ नहीं बताया।
नहीं, डॉक्टर ने बताया ना कि अस्पताल नहीं था क्या? ये जो पूछा है क्यों पूछा था उसने?
दिल्ली वाले बात बात कर रहे हैं।
तो
दिल्ली वाले डॉक्टर जो आपसे बोले कि वहाँ कोई अस्पताल नहीं है क्या, तो क्यों पूछा था ऐसा?
वो हम उनको बोले थे कि सर <clears throat> कि वहाँ हॉस्पिटल है, लेकिन कोई ध्यान नहीं देता है स्टाफ। अगर घूस खिलाओ तो ध्यान देता है, नहीं तो कोई ध्यान नहीं देता सरकारी हॉस्पिटल में।
तो डॉक्टर क्या बोला था पूरी तरह से?
डॉक्टर बोला चलो कोई बात नहीं, अब कौन सा गांव में कैसा है हमको तो मालूम नहीं है, लेकिन बच्चे को ना बचपन में ध्यान नहीं दिए आप। अगर बचपन में ध्यान देते, सही टाइम पे टीका लगते, सही टाइम पे इसका पोलियो का खुराक मिलता, तो बच्चे ऐसा नहीं होता।
अच्छा,
तो इसी के कारण ये हुआ है।
ऐसा बताया था डॉक्टर।
तो हम भी तो अभी कुछ नहीं कर सकते, जो है हम देख देख लेते हैं, अगर हमसे जो होगा हम करेंगे,
क्या मांग करेंगे?
बस ये।
मांग क्या करेंगे सर?
यहाँ अगर सर कोई देखभाल के लिए हॉस्पिटल अगर कुछ हो जाता तो अच्छा अच्छा होता भविष्य के लिए। या हम कुछ नहीं पाए करने तो हमारा बच्चे मतलब कुछ तो करेगा ना।
रुइया निवासी इस्लाम दिहाड़ी मजदूर है। उन्होंने कहा कि सामान्य सर्दी बुखार होने पर वे पाँच किलोमीटर दूर जनता हाट जाते हैं। डॉक्टर की फीस और दवाई का खर्च इतना ज़्यादा होता है कि इलाज कराने से पहले कई बार सोचना पड़ता है। आगे उन्होंने बताया कि घर में किसी तरह की इमरजेंसी हो जाने पर कर्ज उधार लेकर शहर में इलाज कराना पड़ता है। पिछले दिनों उनकी बहू को प्रसव के लिए Kishanganj के निजी अस्पताल ले जाना पड़ा। डॉक्टर ने पहले बीस हजार बोला, लेकिन बाद में पचास हजार का बिल बना दिया।
एक महीना होगा बच्चे होने का लड़की और बहू का गाड़ी भाड़ा किए।
बहू का।
हॉस्पिटल वो तो कहता है कि कुछ नहीं होगा, अभी इसका टाइम पूरा है, होया ही नहीं है, अभी टाइम ही नहीं पूरा है, अब वो जान जाने वाला है। तो फिर वो इसको इसमें लगे हॉस्पिटल में, प्राइवेट में लगे,
कहाँ लगा था? किस जगह?
किशन के लगे, किशन के, हाँ हाँ।
शहर लगा था अच्छा।
उसने फिर कहा बीस हज़ार में कर, कर देंगे काम, वो फिर पचास हज़ार ठोक दिया। बीस हज़ार का बदले पचास टका हज़ार ठोक दिया।
सेकंड। चाचा घर द्वार कैसे चलता है?
तो मजदूरी करते हैं, घर चलता है।
कैसा मजदूरी?
हाल बातें हैं, कभी पटवा कमाते हैं, कभी जो मजदूरी हम लोग जैसा जैसा हम लोग के यहाँ मजदूरी चलता है ऐसा करना पड़ता है।
कितना मिल जाता है दिहाड़ी?
क्या मिलेगा तीन सौ?
हमेशा मिलता है काम?
हमेशा कहाँ मिलता है?
कब कब?
सीजन पर चार दिन करो, दो दिन बैठो।
तो बचत हो पाता है कुछ?
तीन सौ में क्या बचा लेगा? क्या बचेगा तीन सौ में? आलू महंगा है, चीनी महंगा है, कपड़ा महंगा है, तो कैसे बचा लेगा? डॉक्टर का फीस भी महंगा है, तो कैसे बचेगा हम लोग के पास?
अचानक से किसी की तबीयत बिगड़ जाए तो अगर पॉकेट में पैसा ना हो तो कैसे मैनेज हो पाता है?
हाँ, कैसे पैर, किसी का पैर पकड़ना पड़ता है, गरीब किसी आदमी का पैर पकड़ना पड़ता है। कोई दो नहीं तो हमारे बच्चे कैसे बचे? वो देता है तो फिर उसको किसी की हालत से फिर मेंटेन करना पड़ता है।
इलाज के लिए कन्हैया बड़े जाते हैं, हल्का फुल्का इलाज।
हाँ, कन्याबाड़ी जनता कन्याबाड़ी।
स्थानीय युवा जानिसार अख्तर कहते हैं कि गांव में बुनियादी स्वास्थ्य सुविधा न होने के कारण पिछले दस वर्षों में गांव में प्रसव के दौरान पाँच से अधिक महिलाओं की मृत्यु हो गई है। आगे उन्होंने कहा कि अगर सरकार के पास रुइया में एपीएचसी बनाने के लिए जमीन नहीं है तो उनका परिवार जमीन देने को तैयार है। इस बारे में उन्होंने कोचाधामन प्रखंड के स्वास्थ्य प्रबंधक से भी बात की थी, लेकिन उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया।
समस्या ये है कि हमारे गांव में जो है छः टोला है रुहिया, ठीक है, और हम लोग यहाँ पे एक मिनी हेल्थ सेंटर एपीएचसी का डिमांड कर रहे हैं। इसके पीछे बहुत सारे रीज़न्स हैं। पहला रीज़न तो ये है कि यहाँ पे लोग बेसिक हेल्थ फैसिलिटीज़ को अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं। इस गांव के 90 परसेंट से पंचानवे परसेंट लोग जो हैं वो डेली वेजेस पे काम करने वाले लोग हैं, जो तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये कमाते हैं। अब वो आदमी health facility, basic health facility जो है सर्दी, बुखार, खांसी, दस्त, इनका भी दवाई अफोर्ड नहीं कर सकता है।
तो इस चीज़ को लेकर के, और अगर आप अदर इश्यूज़ देखें तो हमारे यहाँ पे 10 साल में पाँच से छः मैटरनल डेथ हुआ है, जिनकी विक्टिम फैमिलियाँ यहाँ पे है, ठीक है। और हमारे यहाँ पे हमें पता नहीं है कि कौन एएनएम है, कौन नर्स है, कौन आंगनबाड़ी है, इस सारी चीज़ों का भी इंफॉर्मेशन हमारे यहाँ नहीं है। आप किसी भी गरीब आदमी से पूछिए कि एक एक टेबलेट किसी को मिला होगा, एक आयरन का टेबलेट, एक कैल्शियम का टेबलेट। तो मैं यही डिमांड करता हूँ कि हमारे गांव में रुहिया में, ठीक है, एक मिनी हेल्थ सेंटर एपीएचसी होना चाहिए, ठीक। इस चीज़ के लिए मैंने बिहार हेल्थ सोसाइटी को ईमेल लिखा, नेशनल हेल्थ मिनिस्ट्री को ईमेल लिखा और डब्ल्यू एच ओ को ईमेल लिखा, हर जगह मैंने हाईलाइट किया, बट मुझे कहीं से कुछ रिस्पांस नहीं आया। ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर थे हेल्थ के, उन्होंने बताया कि आपके वहाँ तो बहुत अच्छा काम हो रहा है, ऐसा वैसा। मैंने कहा रजिस्टर्ड में काम हो रहा है सिर्फ, हमारे ग्राउंड लेवल पे आके आप देखिए लोग कितने परेशान हैं। यहाँ निन्यानवे परसेंट लोग तीन सौ चार सौ रुपया दिहाड़ी कमाने वाले हैं जो बाहर रहते हैं। मैं अफोर्ड कर लूँगा हेल्थ फैसिलिटीज़, ये लोग कहाँ जाएंगे? आप अगर हमारे यहाँ से हॉस्पिटल देखें, अगर एपीएचसी या फिर पीएचसी देखें तो कोचाधामन है। कोचाधामन का डिस्टेंस हमारे यहाँ से अप्रॉक्स सोलह से सत्रह किलोमीटर है। एक गरीब आदमी जो तीन सौ रुपये का मजदूरी करता है, वो अपना मजदूरी छोड़ के कोचाधामन एक टेबलेट लेने नहीं जाएगा बुखार का, या एक खांसी का सिरप लेने नहीं जाएगा।
कोचाधामन स्वास्थ्य प्रबंधन अधिकारी किशोर कुमार केसरी ने बताया कि रुइया में एचएससी यानी स्वास्थ्य उपकेंद्र के निर्माण की स्वीकृति मिल चुकी है, लेकिन भूमि न होने के कारण वहां भवन का निर्माण नहीं हो सका है। उन्होंने ये भी बताया कि रुइया निवासी जानिसार अख्तर ने उनसे जमीन उपलब्ध कराने की बात की है। अगर वो जमीन दे देते हैं तो जमीन की कागजी प्रक्रिया पूरी कर एचएससी भवन का निर्माण करा दिया जाएगा।
और रुहिया में एच एस सी जो है सैंक्शन हो गया है, लेकिन वहाँ ज़मीन नहीं उपलब्ध रहने के कारण अब तक भवन निर्माण नहीं हो पाया है। वो जानेसार साहब हैं, वो एक बार हमें मिले थे जिला में, बोले कि हम ज़मीन उपलब्ध करा देंगे। तो उसके लिए पहले वो हमको ज़मीन का पेपर देंगे और एक एफिडेविट करके देंगे कि हम ज़मीन देना चाहते हैं, और उसका डिटेल लेकर के जब हमको मिल जाएगा उसके बाद हम डीएम साहब के यहाँ भेजेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन का हम लोग प्रक्रिया अपनाएंगे। उसके बाद जब वो हो जाएगा रजिस्ट्री, उसके बाद तब हम लोग उसमें भवन निर्माण करवाएंगे।
कितनी ज़मीन की रिक्वायरमेंट है?
कम से कम पंद्रह डिसमिल ज़मीन चाहिए उसके लिए, एच एस सी के लिए।
एचएससी सैंक्शन है।
हाँ,
तो एचएससी में तो टीकाकरण आदि ही सिर्फ होती है ना?
अब तो पहले जो एच एस सी होता था वो छोटा होता था, अब बड़ा एच एस सी होने लगा है, तो उसमें और भी कार्यक्रम बढ़ गया है।
अच्छा।
वहाँ डिलीवरी भी हो सकता है, नया जो बिल्डिंग बन रहा है उसमें सब कुछ होगा। उस पंचायत में दो एच एस सी है, एक बड़ीजान है और एक रुहिया है। तो बड़ीजान में तो बिल्डिंग बन गया है, उसका रिपेयरिंग हो रहा है, और रुहिया में जो है सो ज़मीन नहीं है, बस यही समस्या है। मुखिया जी से भी बात हुई है, सफ़ीर साहब से, वो भी बोले हैं कि हम ज़मीन उपलब्ध करा रहे हैं, अभी तक कोई पेपर मेरे पास नहीं आया है।
पेपर जैसे आ जाएगा हम लोग प्रक्रिया शुरू कर देंगे उसका।
वहीं रुइया एचएससी की एएनएम सरिता सोरेन ने बताया कि भवन न होने के कारण काम करने में काफी दिक्कतें आती हैं। उन्होंने गांव में न आने के ग्रामीणों के आरोप को गलत बताते हुए कहा कि वो अपने स्तर से गांव में स्वास्थ्य सुविधा पहुंचाने का काम कर रही हैं। जागरूकता के अभाव में अक्सर गांव की महिलाएं दवाई लेने से हिचकिचाती हैं।
हम लोग के द्वारा जितना होता है वो हम लोग कंटिन्यू कोशिश करते हैं कि सबको मतलब मिले और टैबलेट भी देते हैं आयरन कैल्शियम लेकिन कोई बोलती है कि अच्छा खाएँगे दे भी देते हैं तो कोई बोलती है कि अच्छा ठीक है तो मतलब पूरा कंप्लीट नहीं हो पाता है।
अच्छा। अच्छा। क्या वजह है?
मतलब
क्या लगता है कि ऐसा क्यों होता है?
वैसे तो हम लोग बोल ही देते हैं कि जैसे जागरूकता नहीं है इस वजह से भी नहीं लेना चाहती है और तो कुछ नहीं।
जागरूकता नहीं है। हम्म। और दो चार बुज़ुर्ग भी मिले थे तो उन्होंने कहा कि भाई हमें अगर एक पैरासीटामोल भी चाहिए होता है तो वो भी नहीं मिलता है फीवर के लिए।
नहीं नहीं वैसे कुछ नहीं है आज तक वैसे नहीं हुआ है और जितना मतलब लोगों का जो डिमांड होता है जो मेरे पास रहता है वो हम दे ही देते हैं। ऐसा नहीं कि हम नहीं देते हैं या तो वो गलत हुआ होगा कोई कंप्लेन किया होगा वो अलग बात है
अच्छा।
फिलहाल एचएससी कहाँ फंक्शनल है?
लेकिन
कहाँ चला कहाँ बैठती हैं आप?
अभी अभी आंगनबाड़ी में जी।
आंगनबाड़ी केंद्र में। वहाँ लोग आते हैं?
आते हैं मतलब ज़्यादा नहीं फिर भी।
कोचाधामन प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर कुंदन कुमार निखिल ने कहा कि रुइया में आशा और एएनएम द्वारा टीकाकरण और गर्भवती महिलाओं की देखरेख का सारा काम किया जा रहा है। एपीएचसी भवन निर्माण के बारे में उन्होंने कहा कि इसके लिए वो जिला पदाधिकारी से बात कर जल्द भवन बनाने का प्रयास करेंगे।
जहाँ तक जानकारी है मुझे एचएससी की बिल्डिंग वहाँ पे उपलब्ध नहीं है, लेकिन हमारी जो एएनएम है, सरिता सोरेन सिस्टर है, जिनकी पोस्टिंग है वहाँ पे, उनके द्वारा जो है वहाँ पे आंगनवाड़ी केंद्र में सारी सेविका सहायिका के मदद से हमारी आशा भी है वहाँ पे, आशा फैसिलिटेटर है, बीसीएम भी हमारे सारे जाते रहते हैं, हम लोग भी जाते हैं। इम्यूनाइजेशन का काम कंप्लीट हो रहा है, जो जितना भी वैक्सीनेशन है after delivery up to five years तक सारा जो है इम्यूनाइजेशन का काम होता है।
ये और बच्चों में एक विकलांगता देखी जा रही है मतलब अच्छे खासे बच्चों में।
विकलांगता देखी जा रही है, अगर ऐसा है तो हम इस चीज़ के लिए आरबीएसके का टीम है जो कि एक बार हम भेजे भी हैं, तो जो मेल न्यूट्रिशन वगैरह है वो उसके लिए जो है आपको आरबीएसके की टीम भी जाती है, प्लस सेविका सहायिका एएनएम के द्वारा और लेडी सुपरवाइज़र के द्वारा भी हमको सूचना दिया जाता है, तो इससे ऐसे बच्चे को एनआरसी भेजा जाता है। तो हमारे यहाँ से आयरन का टेबलेट, फॉलिक एसिड, कैल्शियम का टैबलेट मिलता है, जो काफ़ी अप टू थर्ड ट्राइमेस्टर तक चलना होता है, वो टैबलेट इन लोगों को कंप्लीट डोज दे दिया जाता है, जो कि बीसीएम के द्वारा, आशा के द्वारा, एएनएम के द्वारा सबको हम लोग कोशिश करते हैं कि सबको हर एक जो भी प्रेगनेंसी में है सबको मिले और वो लोग कंप्लीट खाएं। वो टैबलेट को बहुत ज़्यादा मतलब बहुत सारा शिकायत मिलता है कि वो लोग टैबलेट को अवॉइड करती हैं, गैस बनता है या इस तरह की चीज़ों को लेकर के। इसके कारण जो है कहीं ना कहीं बच्चों में दिक्कतें हो सकती है, जो कंजेनाइटल डिसऑर्डर है वो आ सकती है। इसलिए अवेयरनेस के लिए मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि दवाई टाइम पे ले और जो भी एएनसी चेकअप हमारे यहाँ नौ तारीख इक्कीस तारीख को होता है वो मौजूद रहे, प्रेजेंट हो जाए यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं होगा। जी।
ये लोगों का डिमांड है कि वहाँ पर एपीएससी काफ़ी दूर पड़ता है, तो क्या कोई गुंजाइश है उस इलाके में एपीएससी लाने का या क्या क्राइटेरिया है? तो आप इसको किस नज़रिए से देखते हैं?
हाँ, अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के लिए पीएचसी के लिए देखते हैं, बीएचएम साहब से मेरी बात हुई है। इस विषय में भी बोलें कि रुइया में जो है कि उप स्वास्थ्य केंद्र का है ही नहीं, ज़मीन की उपलब्धता के लिए कोई हैं जो देने वाले हैं, तो उसके लिए हम डीएम सर से बात करेंगे। इस मीटिंग में इस चीज़ को हम रखते हैं डीएम सर के पास, और वो जो ज़मीन उपलब्ध कराने वाले हैं उनसे भी बातचीत करके उनका पूरा डिटेल्स लेकर के हम सर से बात करते हैं, सीएस सर से भी बात करते हैं इस चीज़ के लिए। अगर हो जाती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी सुविधाएँ हो जाएगी वहाँ के लोगों के लिए।